हर उमर में सफेद बालों को जड़ से काला कीजिए आमले को इस तरह इस्तिमाल करकर live result video में आपके साथ शेयर किया जिसको लगाने से आपके सफिद बाल है वो तो कारे हुगए HIS सप्सक्राइब आपके बाल अब झोल्डर हुआ यह समीस दोत nine जुरूर अपने बालों पर लगा के जिकिए बहुत इच्छा जल्ड इस आप इस रेमडी को अपनी दाड़ी मुछों पर अपलाई कर सकते हैं आपको बहुत ही चरजल देखने को मिलेगा चोटे सी वीडियो है वीडियो को फुल वाच कीजिएगा अगर पसंद आएं थे लाइक शेट करना मत बूलिएगा अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आई ह इसे क्ले कीजिए और ग्रेमिक कनवर्ट कर दीजिए यहां पर आपको बहुत ही अच्छी और यूसफुल होम रेमेडी देखने को मिलेगी तो चलिए गाइस देखते हैं कि आपको सूपर डूपर हेर डाई कैसे तयार करनी है उसके लिए आपको लेना है लोहे की कडाही जाएंपि लोहे का पैन ले लीजिए इसमें एड़ कीजिए दो से तीन चमच आमला पाउडर जिसे हम गूस बेरी पाउडर भी कहते हैं आपको गैस का फ्लेम ओन कर लेना है इस पे कडाही रखती जिए बिल्कुल फ्लेम पर रखना है और थोड़ी से इसमें आमला पाउडर एड़ किजिए ठोड़ी से हलदी पाउड़ अब आप सोच रहे होंगे कि दी ने हलदी पाउडर क्यों यूज़ की है जैसे कि बरसात का मौस चल रहा है बालों में फंगस इचिंग होती है इसलिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर एड़ किया है आप चाहिए तो स्किप भी कर सकते हैं अब आपको इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है साथी साथ इस वीडियो में में आपके साथ चूटे बगर बहुती मोटे मोटे शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुती आगे काम आने वाली है आपको इस तरह से इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है और रोस्ट करने के बाद इसमें आपको कौन-कौन सी चीज एड़ करनी है गाइस कुछ वीवर्स के यह कमेंट होते हैं कि दी हमारे बाल बहुत कोफी पाउडर मिलाने के बाद आपको इसमें एड़ करनी है हीना पाउडर जाने की मेहदी आप कोई भी मेहदी ले सकते हो बट कुछ वीवर्स जेक पूछते हैं कि दी आपने कौन सी मेहदी यूज की है इसलिए मैंने दिखाया है मैंने यहां पर आड़ कि है नुपूर ह आपके से भी कोई भी हीना यूज कर सकते हैं जो आपके बालों पर सूट करती हो बालों की लेंद के गोर्डिंग आपको हीना एड़ करनी है और इसमें थोड़ा थोड़ा करकर आपको अब पानी एड़ करना है और पानी को एड़ करते ही आपको इसे मिक्स करना है आप दे आलमंड ओयल और थोड़ी सी कपूर इसको मिक्स करकर एपने बालों पर आपलाई कीजिए आपके बालों से डैंडर्फ चू मंतर हो जाएगी आप देख सकते हैं कि आपको इस तरह से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और एक मिनट तक इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पर चलाईगे एक मिनट के बाद आपकी डॉव बनकर इस तरह की तयार हो जाएगी आपको बिल्कुल इसी तरह की रीच चाहिए आप आपको इसे एंग खंटे के लिए रेस्ट करने के लिए चोड़ देना है एक हंटे के बाद आपको इसे कैसे अपने वालों पर से फरंट साइड से बिलकुल ही वाइट हेर्स हैं अब आपको इस टाइब को लगाने के बाद कैसा रिजल्ट मिलनेवाला है लाइव रिजल्ट मैंने शेयर किया हैं इस वीडियो में सबसे पहली बात कि गाइस आपको जब कोई हेर पैक जब यह हेर मेहंदी कोई भी पैक हमारे बालों में मेहदी लगाने के बाद red color आता है तो dear उसका solution यह है कि आपको अपनी मेहदी में आमला powder और coffee powder जरूर एड़ करना है इस तरह करने से आपके बालों पर dark brown color का आएगा color ना कि red color का और हां अगर आप मेहदी अपलाई करते हैं तो आप उसमें lemon juice भी एड़ कर सकते हैं करण जानी की दहीं भी यूज कर सकते हैं जिससे कि आपके बालों में shine भी बहुत अच्छी आएगी आपको इस पेकुल लगाने के बाद इसको एग घंटे के लिए ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है और एग घंटे के बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने वालों को wash करना है शैंपू बिल्कुल भी use नहीं करना है मैं हर वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ बढ़ फिर भी कुछ वीवर्स कमेंट करकर जब पूछते हैं कि दी अब हमने नॉर्मल पानी से अपने बालों को wash करना है ठंडे पानी से करें जा फिर गरम पानी से आपको करनी है चंपी चंपी करने के बाद आपको ऐसे ही चोड़ देना है और नेक्स्ट मॉर्निंग आपको अपने हेर वाश करने है अगर आप ऐसे नहीं चोड़ सकते तो आप 2-3 घंटे के लिए और चोड़ दीजिए और फिर आप शैंपू कीजिए आप देखेंगे कि आपके बालों पर कितना प्यारा हेर कलर आया है ये डाई लगाने के बाद आप मार्केट वाली डाई लगाना बिलकुल भूल जाओगे इसका 100% रिजल्ट आपको मिलेगा आप चोटी उमर के हैं बड़ी उमर के हैं लड़के हैं लड़की हैं आप सभी इसे यूज कर सकते हैं बेफिकर होकर आप इसे अपनी दाड़ी मूचों पर भी अपलाई कर सकते हैं तो आज का पैक आपको कैसा लगा कैसा रिजल्ट मिला अपना एक्सपीरियंस में इसा जुरूर शियर कीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट करकर आप कोई भी कोशन पूछ सकते हैं अगर इस वीडियो से रिलेटिड आपके मन में कोई भी कोशन है तो अब एक घंटे के बाद हम इसे वाश करेंगे और वाश करने के बाद आप लाइव रिजल्ट देख सकते हैं कि कि तना ओसम और प्यारा रिजल्ट आया है बिल्कुल डाक ब्राउन कलर के बाल हो चुके हैं आपको भी बिल्कुल ऐसा ही रिजल्ट मिलेगा अगर आपको आज के वीडियो अच्छी लगी हो थोड़ी से भी यूस्पूल लगी हो इंट्रस्टिं लगी हो तो इस वीडियो के अपना प्यार दीजिए और अच्छी अच्छी देखते रहें तो गाइस मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक आप अपना खयार रखिएगा अगर आप इस वीडियो से लेकिड आपको कोई भी कोश्चन है तो आप नीचे कमेंट बोक्स में मुसे कम आपको जुरूर दोंगी तो गाइस मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक आप अपना खयार रखिएगा थैंक्स पर वर्चिंग टेक केर बाबाई यह आप जहां भी शोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं फेस्बूक वर्टसप ट्विटर जो उपर आप एंड सक्रीन पर वीडियो देख रहे हैं इन्हें क्लिक कीजिए और वाच कीजिए क्योंकि यह वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली हैं अगर आपको हेर से लेटिट जा फिर स्कीन से लेटिट कोई भी किसी तरह की भी प्रॉब्लम है तो आप मेरे चैन